हेलो, तो यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये क्या है, यहाँ पे हमारे पास निफ्टी का चार्ट लगा के रखा हुआ है। अब क्या ये निफ्टी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है या तो फिर निफ्टी यहाँ से नीचे आने की कोशिश कर रहा है, वो समझने की बात करते हैं। पहले तो 17,560 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड क्रिटिकल लेवल्स रहेगा हमारे पास निफ्टी में, जो अगर निफ्टी ब्रेक आउट करता है या तो फिर निकलने की कोशिश करता है तो जो नेक्स्ट टारगेट निकल के आने वाले हैं वो सीधा सीधा 17,620 के आसपास के हो सकते हैं। अब इस लेवल तक अगर आप वेट कर पाओगे तो काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट अर्निंग भी आप जनरेट यहाँ पे कर सकते हो। लाइव मार्केट का जो भी अपडेट रहेगा वो आपको यहाँ पे मिलेगा हमारे totally free bank Nifty option trade के फ्री टेलीग्राम चैनल में। एंड लाइव मार्केट के अपडेट्स जैसे कि वीडियोस के थ्रू वो आपको यहाँ पे मिलेगी, जिसके अंदर 28,000 सब्सक्राइबर्स ज्वाइन कर चुके हैं। 1900 प्लस वीडियो कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है, तो यहाँ पे आकर के भी आप आसानी से ज्वाइनिंग कर सकते हो। अभी हमें इम्पोर्टेंट क्या है यहाँ पे देखिएगा, मार्केट अगर यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करता है एंड अगर उसे सच में यहाँ से ऊपर निकलना है तो वो अपने इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास यहाँ पे रुकेगा। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे रहेगा ये वाला, मतलब कि 17,550 एंड 555। ये दोनों लेवल्स इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट किस तरीके से होने वाले हैं एंड इसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है वो समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन एंड एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन इसको मिलने वाला है। अब resistance zone and support zone इसको कहाँ पे मिलेगा वो समझ लेना है। रेजिस्टेंस जोन इसको मिलने वाला है लगभग इन लेवल्स के आसपास, जो कि आपको होगा यहाँ पे 17,625, 17,625 ये आपके लिए रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे हो सकता है। ये रेजिस्टेंस जोन आपके लिए कैसे काम करने वाला है, तो मार्केट यहाँ पे ओपन होते हुए ऊपर की साइड का मोमेंटम करते हुए यहाँ से एक आपको डाउनफॉल दिला सकता है। क्या दिला सकता है? डाउनफॉल दिला सकता है। लेकिन यहाँ से ये डाउनफॉल क्यों दिला सकता है, यहाँ से क्यों नहीं, यहाँ से क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ पे हमारे पास स्ट्रॉन्ग सेलर्स नहीं रहेंगे। स्ट्रॉन्ग सेलर हमारे पास कब एक्टिवेट होंगे, वो इन लेवल के पास एक्टिवेट हो सकते हैं, 16,000 मतलब कि 17,625, ये वाली लेवल के पास हमारे पास जो है स्ट्रॉन्ग सेलर्स एक्टिवेट यहाँ पे हो जाएंगे। उसके बाद में किस तरीके से मोमेंटम होगी वो देखेंगे। स्ट्रॉन्ग सेलर एक्टिवेट होने के बाद आपको बाइंग भी तो चाहिए, सिर्फ सेलिंग का थोड़ी काम करना है, तो बाइंग के लिए भी कहाँ से इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आएगी वो देखेंगे।
उसके बाद में अगर आपको यहाँ पे डाउनफॉल के लिए लेवल चाहिए ना, तो डाउनफॉल का भी मैं आपको लेवल दिला देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। देखिए मार्केट किसी भी वक्त अगर 17,500 एंड 17,520 इन दोनों लेवल के आसपास से नीचे की ओर का मोमेंटम दिखाता है या तो फिर यहाँ से नीचे के ओर का टारगेट आपको दिला देता है, तो फिर आप नीचे के बारे में सोच सकते हो, मतलब कि डाउनफॉल का लेवल के बारे में यहाँ पे सोच सकते हो, जो उस केस में आपको टारगेट मिलेगा 17,430, 17,455 एंड 17,475। ये दो से तीन टारगेट्स आपको निफ्टी 50 के अंदर देखने मिल सकते हैं। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखना है कि निफ्टी 50 के अंदर डाउनफॉल के टारगेट्स कौन से रहेंगे, किस डायरेक्शन से रहेंगे, कहाँ पे मिलेंगे, हर एक चीज़ अभी आपको पता है। यहाँ पे लाइव मार्केट का जो भी अपडेट होता है वो आपको यहाँ पे मिलेगा। फिर चाहे वो मार्केट ऊपर की डायरेक्शन में मोमेंटम कर रहा है, चाहे मार्केट नीचे की साइड का मोमेंटम कर रहा है, जिस भी डायरेक्शन में, मतलब चाहे वो सीई रहे या फिर वो पीई रहे, हर एक चीज़ का लाइव मार्केट अपडेट आपको हमारे फ्री यूट्यूब चैनल एंड साथ साथ हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल में देखने मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि ये बड़ी लेवल पे किस तरीके से मोमेंटम दिला सकता है, बड़े टारगेट कहाँ पे आपको देखने मिल सकते हैं। जिस तरीके से मार्केट आज क्लोज कर चुका है उस हिसाब से क्या आपको कुछ यहाँ पे नजर आ रहा है कि मार्केट में अगला टारगेट यहाँ पे क्या हो सकता है? क्या आपको कुछ यहाँ पे मतलब आप कुछ विजुअलाइज यहाँ पे कर सकते हो अगले टारगेट्स के? ओके, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको बताता हूँ कहाँ पे एंड कौन से लेवल्स के टारगेट हमें देखने मिल सकते हैं। जिस तरीके से मार्केट का मोमेंटम यहाँ पे हो रहा है ना, पहला स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमारे अभी यहाँ पे रहेगा 17,600। ओके, ये रेजिस्टेंस तोड़ने के बाद अगला टारगेट सीधा सीधा 17,760 का निकल के आएगा। लगभग 150 पॉइंट्स का टारगेट है ऊपर की डायरेक्शन में। यहाँ से लेकर के यहाँ तक का टारगेट, कल एक्सपायरी भी है, ध्यान रखना इस बात को। एक्सपायरी की केस में प्रॉफिट फास्ट बुकिंग करना होता है। अगर यहाँ से लेकर के यहाँ तक के टारगेट के लिए बैठोगे तो यहाँ पे अगर मार्केट घूम रहा है तो आपका प्रीमियम का वैल्यू यहाँ पे टोटली डीके होने वाला है। प्रीमियम का वैल्यू डीके होना मतलब आपका प्रीमियम कंप्लीट डीके। तो जो भी क्विक टारगेट्स मिलेगा ना उसे बुक करना है। मार्केट धीरे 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 जा रहा है तो एग्जिट कर देना है, लेकिन क्विक टारगेट्स के लिए बैठना है, होल्ड करना है प्रॉपरली रिस्क मैनेजमेंट के साथ, तो जाकर के यहाँ पे बड़े वाले टारगेट भी आप आसानी से कैप्चरिंग कर सकते हो कल वाले सेशन में। लाइव मार्केट में यहाँ पे अपडेट मिलेगा, उसके साथ में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेगी उसके लाइव मार्केट अपडेट आपको पता है फ्री टेलीग्राम चैनल में आपको देखने मिल जाएगा।